देखिए, आज के इस वीडियो में हम Part-3 देखने वाले हैं, क्लास ट्वेल्थ के History का Chapter है 13। और देखिए इसी वीडियो में कोशिश करूंगा आपका Chapter कंप्लीट कर दूं। आपको बहुत ध्यान से देखना है, पहले आपको कुछ चीज़ें समझते हुए चलना है। देखिए सबसे पहले हमने इस Chapter में शुरुआत करी थी पार्ट 1 में कि महात्मा गांधी 1915 में आए दक्षिण अफ्रीका से भारत। 1916 में बी एच यू में उन्होंने अपना भाषण दिया, ये भी आपको याद है। 1917 में चंपारण की, अ, आंदोलन था, 18 में खेड़ा और अहमदाबाद का आंदोलन था, 19 में रोलेट एक्ट, उसके बाद फिर जलियांवाला बाग हत्याकांड, फिर 1921 में असहयोग और खिलाफत आंदोलन, फिर 1929 वाला आपको पूर्ण स्वराज वाला याद रखना है, 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन और दांडी यात्रा जिसमें गांधी जी को गिरफ्तार किया गया था बाद में, फिर उसके बाद गोलमेज सम्मेलन पहला, और फिर उसके बाद गांधी इरविन समझौता। यहाँ तक हमने दो पार्ट में करा हुआ है, ठीक है, यहाँ तक अपना हो चुका है। अब हम देखेंगे दूसरा गोलमेज सम्मेलन, ठीक है। 3 गोलमेज सम्मेलन हुए थे और असफल रहे, कोई खास इसका फायदा तो हुआ नहीं, लेकिन इसको इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ से बन जाते हैं तो वो पेपर में हमें याद रखने हैं। अब देखिए आपको एकलव्य ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करनी है, वहाँ पे आप एमसीक्यू जो क्विज है क्विज दे सकते हैं। और ये जो क्विज है आप ज्योग्राफी को हम टेस्ट डालते हैं, अ, स-, अ, ज्योग्राफी का टेस्ट डालते हैं सैटरडे को, पॉलिटी का टेस्ट डालते हैं हम संडे को, History का टेस्ट हम ट्यूसडे को अपलोड करते हैं और इको का टेस्ट जो है हम फ्राइडे को अपलोड करते हैं। तो आप ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, यहाँ से आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है। चलिए देखते हैं, अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे दूसरा गोलमेज सम्मेलन। दूसरा गोलमेज सम्मेलन, यहाँ से क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं। पहला गोलमेज सम्मेलन आपको याद है, कोई फायदा नहीं हुआ, असफल था, तो दूसरा गोलमेज सम्मेलन किया गया। अंग्रेजों ने ये क्यों करने की जरूरत पड़ी, आप पहले ये समझिए। ये जो महात्मा गांधी का दांडी यात्रा थी, जो नमक कानून का इन्होंने विरोध करा था, तो इस आंदोलन में अंग्रेजों ने ये महसूस कर लिया था कि अब हमें भारतीयों को सत्ता में हिस्सेदारी देनी होगी, नहीं तो हम मतलब यहाँ पे ज़्यादा लंबे समय तक यहाँ पे भारत में शासन नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए उन्होंने समझौता करने के लिए ये सम्मेलन वगैरह करे थे, चाहे वो गांधी इरविन समझौता हो, चाहे वो गोलमेज सम्मे-, सम्मेलन हो। तो देखिए ये गोलमेज सम्मेलन जो थे ये लंदन में होते थे, आपको बता रखा था पहले ही मैंने आपको स्टार्टिंग में। इसमें क्या हुआ, सेकंड जो गोलमेज सम्मेलन था 1931 में, इसमें महात्मा गांधी गए और कांग्रेस का नेतृत्व कर रहे थे। इनका कहना यह था कि इनकी जो पार्टी है कांग्रेस, वो पूरे भारत का नेतृत्व करती है, यानी पूरे देश का नेतृत्व करने वाली एकमात्र पार्टी कांग्रेस है। लेकिन इस बात का विरोध हो गया। विरोध किसने करा? मुस्लिम लीग ने। मुस्लिम लीग ने कहा कि कांग्रेस मुसलमानों का, अ, प्रतिनिधित्व नहीं करती है, ठीक है, मुसलमानों का प्रतिनिधित्व करती है मुस्लिम लीग। पॉइंट बिल्कुल ध्यान रखो। दूसरा था रजवाड़े। रजवाड़ों ने यह कहा कि हमारी जो रियासत है, रियासत का जो क्षेत्र है, वहां पर कांग्रेस का कोई प्रभाव नहीं है, ऐसा रजवाड़ों ने कह दिया। तीसरा अंबेडकर जी, इनका कहना था कि जो कांग्रेस है वो दलितों का कोई प्रतिनिधित्व नहीं करती है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे फूट दिख गई क्लियर। आगे क्या हुआ इसे समझिए।
इस सम्मेलन का कोई नतीजा नहीं निकला, गांधी जी वापस आ गए खाली हाथ। जब गांधी जी खाली हाथ आए तो यहाँ पे दो तीन चीज़ें हो चुकी थी इनके साथ। सबसे पहले दांडी यात्रा के तहत जेल गए थे, वापिस आए। पहले गोलमेज सम्मेलन में इनको नहीं थे ये, ठीक है, पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ तो उसमें जो भी मतलब उसमें कोई कोई नतीजा नहीं था क्योंकि गांधी जी तो जेल में थे। उसके बाद जब जेल से ही आए थे तो गांधी इरविन समझौता करा दिया गया था, वहाँ पे भी कोई मतलब कोई खास समझौता नहीं हुआ, स्वतंत्रता से रिलेटेड कोई चीज़ नहीं हो पाई। उसके बाद दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ जिसमें महात्मा गांधी शामिल हुए थे दूसरे में, यहाँ पे भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। यानी जब इनको लगा कि भाई कोई फ़ायदा नहीं हो रहा तो इन्होंने सोचा कि अपना वो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो कि दांडी यात्रा के समय शुरू हुआ था, उस आंदोलन को दोबारा शुरू करने की ज़रूरत है, अंग्रेज नहीं मानने वाले, समझौते से कोई बात नहीं बन रही है, तो इन्होंने दोबारा से आंदोलन शुरू करा। लेकिन इस समय में जो वायसराय थे वो चेंज हो गए थे। नए वायसराय कौन बने थे? लॉर्ड विलिंगटन। और लॉर्ड विलिंगटन जो थे ये तो बहुत नफरत करते थे महात्मा गांधी से, ठीक है, बहुत ज़्यादा नफरत करते थे। अपनी बहन को इन्होंने एक बार खत लिखा था और खत में, चिट्ठी में लिखा था कि अगर गांधी नहीं होता ना तो दुनिया बहुत खूबसूरत होती। तो आप समझ सकते हो कि कैसा नज़रिया है इस नए वायसराय का महात्मा गांधी के प्रति। सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस की बात करें तो यहाँ पे सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया था, यानी दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो गया था। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में आपको पता होगा कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था इसमें मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र थे। तो मित्र राष्ट्र में कौन से देश थे, ठीक है, ये आप जानते हैं, और धुरी राष्ट्र में कौन से देश थे ये आप जानते हैं। तो धुरी राष्ट्र में थे जर्मनी, ठीक है, जापान और इटली, और दूसरी तरफ मित्र राष्ट्र में थे अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन और सोवियत संघ। तो ब्रिटेन की बात यहाँ पे आपको याद रखनी है, अमेरिका, फ्रांस, सोवियत संघ भूल जाओ, पर आप ब्रिटेन जरूर याद रखो, क्योंकि ब्रिटेन जो था वो मित्र राष्ट्र की तरफ से था, और जर्मनी, हिटलर और नाज़ी वाला जो सिस्टम था इससे तो महात्मा गांधी और नेहरू जो थे इसको पसंद नहीं करते थे। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम अंग्रेजों को सपोर्ट कर दें, अंग्रेजों को दूसरे विश्व युद्ध में सपोर्ट कर दें, किसके खिलाफ? धुरी शक्तियों के खिलाफ, ठीक है। लेकिन उसके बदले में इन्होंने एक शर्त रख दी। इन्होंने कहा कि अंग्रेज युद्ध समाप्त होने के बाद अगर भारत को आज़ादी दे दें तो कांग्रेस उनके युद्ध प्रयासों में उनकी सहायता करेगी। समझिए इस पॉइंट को दोबारा। इन्होंने ये कहा कि कांग्रेस अंग्रेजों का सपोर्ट करेगी इस युद्ध में, लेकिन उसके बदले में हमें चाहिए आज़ादी। जब युद्ध खत्म हो जाएगा, सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाएगा, तो आप हमें आज़ाद कर दो। लेकिन जो ब्रिटिश सरकार थी उसने इस चीज़ को नहीं माना, उन्होंने बोला नहीं, हम आज़ादी वगैरह नहीं देने वाले। इससे कांग्रेस हो गई नाराज़।
कांग्रेस के मंत्रिमंडल ने अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में इस्तीफा दे दिया। अब यहाँ पे चल रहा था ऐसा माहौल, सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा है, यहाँ पे महात्मा गांधी और ये पूरा कांग्रेस परेशान है कि देश को आज़ादी चाहिए। इस समय में जो 1940 में मुस्लिम लीग थी, ये अपनी अलग ही बीन बजा रही थी। इनको ये था, इनको आज़ादी बाद में चाहिए थी, इनको अपने लिए स्वायत्ता पहले चाहिए थी कि हमको स्वायत्ता दे दो। तो जो जिन्ना थे, इनको कहना था कि हमें मुस्लिमों को, मुस्लिम बहुल इलाकों को स्वायत्ता दो। तो यहीं से कहीं ना कहीं टूट शुरू हो गई। ये संघर्ष जो था, पहले ऐसा होता था कि एक तरफ होते थे ब्रिटिशर, अंग्रेज, दूसरी तरफ होते थे कांग्रेस प्लस मुस्लिम लीग, यानी मुस्लिम लीग शुरू में सपोर्ट में थी, लेकिन अब मुस्लिम लीग जो थी वो पीछे हटने लगी, यानी मुस्लिम लीग का अपना अलग ही एजेंडा चलने लगा। तो ऐसे में क्या हुआ, ब्रिटिश और ये कांग्रेस और मुस्लिम लीग तीनों अलग हो गए, यानी अलग अलग धुरी बन चुकी थी। तो 1942 में क्या हुआ, चर्चिल जो थे, विंस्टन चर्चिल, इन्होंने सोचा कि गांधी जो है बार बार आंदोलन आंदोलन चला रहे हैं, कोई ना कोई समझौता तो हमें करना चाहिए इनके साथ, समझौता नहीं करेंगे तो फिर आंदोलन चलेंगे और फिर मतलब हमें नुकसान होगा। तो ऐसे में इन्होंने एक व्यक्ति भेजा, स्टेफर्ड क्रिप्स, समझौता करने के लिए भेजा था कि भाई एक बार जाओ गांधी से मिलो और समझौता करो। तो इसी समय ब्रिटेन में सर्वदलीय सत्ता सरकार जो थी वो सत्ता में थी, इसमें लेबर पार्टी भी शामिल थी। अब देखिए लेबर पार्टी जो है वहाँ की ब्रिटेन की भारत के लिए अच्छी है। अब भारत के लिए अच्छी क्यों है लेबर पार्टी? क्योंकि लेबर पार्टी भारत के लिए अच्छी इसलिए क्योंकि ये भारतीयों से हमदर्दी रखती थी, यानी ये चाहते थे कि अंग्रेज भारत को आज़ाद कर दे। लेबर पार्टी चाहती थी कि ब्रिटेन के द्वारा भारत को आज़ादी दे दी जाए, ठीक है, लेकिन वहाँ पे अन्य जो पार्टियाँ थी वो नहीं चाहती थी। तो जो प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल थे ये एक कट्टर साम्राज्यवादी थे। कट्टर साम्राज्यवादी का मतलब है कि ये चाहते थे कि देश आ, मतलब इनका जो ब्रिटेन का साम्राज्य है वो हमेशा बढ़ता रहे, ऐसे थे ये। 1942 में चर्चिल ने गांधी और कांग्रेस के बीच में समझौते के लिए अपना मंत्री भेजा था। ये मैं आपको यहाँ पे भी पढ़ा चुका हूँ, ये लाइन दो बार आ गई है गलती से, ठीक है, यहाँ पे भी आ गई है वहाँ पे भी। तो ये जो क्रिप्स थे ये भारत आए और कांग्रेस से बातचीत शुरू की। तो जो कांग्रेस थी उसने क्या कहा कि अगर तुम चाहते हो कि धुरी शक्तियों से जो तुम लड़ रहे हो जर्मनी, जापान, इटली से, तुम चाहते हो कि भारत भी सपोर्ट करे, तो तुम्हें एक काम करना होगा। क्या काम करना होगा उन्होंने पूछा। उन्होंने बोला तुम्हें ये काम करना होगा कि सबसे पहले जो तुम्हारी कार्यकारी परिषद है, ठीक है, यानी कि कार्यकारी जो तुम्हारी परिषद है उसमें किसी भारतीय सदस्य को भी नियुक्त करो, क्योंकि उसमें सारे अंग्रेज थे। तो यहीं पे बात टूट गई। उन्होंने बोला कि भाई हम किसी भारतीय को इसमें शामिल नहीं करेंगे, समझ गए आप। तो यहाँ से भी बात टूट गई। तो अब आप देखो एक चीज़ समझो कि गांधी इरविन समझौते का कोई खास नतीजा नहीं निकला, पहले गोलमेज सम्मेलन का कोई खास नतीजा नहीं निकला, दूसरे गोलमेज सम्मेलन का भी नहीं निकला, तीसरे गोलमेज सम्मेलन का भी नहीं निकला।
इसके बाद ये जो क्रिप्स आया इसका भी कोई फ़ायदा नहीं निकला, यानी बातचीत हो रही है पर समझौता जैसा भारतीय चाह रहे हैं वैसा हो नहीं पा रहा, क्योंकि अंग्रेज तैयार नहीं हो रहे इस बात के लिए। तो ऐसे में महात्मा गांधी ने कहा कि अब नहीं मानेंगे हम, अब तो बस हमें ये है कि अब अंग्रेजों भारत छोड़ो, हमें तुम पे एक परसेंट का भरोसा नहीं है, तुम हमें कोई आज़ादी देने वाले नहीं हो, हम तुमसे कोई बात नहीं करेंगे, अब तो हम सीधा आंदोलन करेंगे कि अंग्रेजों भारत छोड़ो। 1942 में शुरू हो गया बड़ा आंदोलन। तो क्रिप्स मिशन जब फेल हुआ तो ऐसे में तीसरा बड़ा आंदोलन छेड़ने का फैसला ले लिया गांधी जी ने। अगस्त 1942 में कहा कि अंग्रेजों भारत छोड़ो। गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन देश में जो युवा थे उन्होंने आंदोलन शुरू रखा और हड़ताल की, तोड़फोड़ भी की। जयप्रकाश नारायण ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, कई भूमिगत रहकर भी कई महत्वपूर्ण कार्य में इन्होंने अपना योगदान दिया। पश्चिम में देखें तो सतारा और मेदिनीपुर जैसे जिला इलाकों को तो स्वतंत्र सरकार बना दी यहाँ पे। अब अंग्रेज जो थे वो इसके खिलाफ थे, तो अंग्रेजों ने विद्रोह को दबाने के लिए तगड़ा रवैया अपनाया, गुस्से वाला, मारना काटना, लेकिन फिर भी उसमें एक साल लगे अंग्रेजों को। इस आंदोलन में लाखों भारतीय जो थे वो शामिल हो गए। यह आंदोलन जो था इसमें युवा शामिल हुए, क्योंकि उन्होंने कॉलेज जाना छोड़ दिया, उन्होंने बोला हम हम जेल जाएंगे पर हम आंदोलन में शामिल होंगे। जिस समय कांग्रेस के नेता जेल में थे उसी समय जिन्ना को मौका मिल गया अपने नंबर बनाने का। तो इन्होंने, जिन्ना ने क्या करा, उस समय में मुस्लिमों को और मुस्लिम लीग का प्रभाव फैलाने की कोशिश कर दी शुरू। जब विश्व युद्ध समाप्त होने वाला था तो गांधी जी को रिहा कर दिया गया। जेल निक, से निकलने के बाद इन्होंने कांग्रेस और जिन्ना के साथ बहुत बातें की, मतलब मीटिंग की, लेकिन कांग्रेस और मुस्लिम लीग इस समय में अलग अलग विचारधारा पे चलने लगी। मुस्लिम लीग स्वायत्तता की मांग कर रही थी, जबकि अलग देश की मांग करने लगी थी, जबकि कांग्रेस चाहती थी कि देश एक ही रहे। तो गांधी जी द्वारा हिंदू मुस्लिम एकता का प्रयास किया गया। 1945 में ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार बन गई और लेबर पार्टी वही लेबर पार्टी है जो भारत के लिए अच्छी थी, क्योंकि इसके लोग जो थे वो भारतीयों से हमदर्दी रखते थे। तो लेबर पार्टी जब बन गई तो इन्होंने कहा, क्योंकि ये जो लेबर पार्टी थी भारत को आज़ाद करने के पक्ष में थे, तो इस समय में इन्होंने जो वायसराय थे लॉर्ड वेवेल, उसके द्वारा समझौता कराने का प्रयास किया। लॉर्ड वेवेल ने भी अपने लेवल पे कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में मीटिंग करवाई और समझौता कराने का प्रयास किया, पर मुस्लिम लीग अड़ी हुई थी अपनी बातों पे, कोई समझौता नहीं हुआ। फिर क्या हुआ, 1946 में विधानमंडल के चुनाव कराए गए, जहां पे सामान्य श्रेणी में जनरल की सीटों पे तो कांग्रेस को विजय मिली, मुसलमान वाली सीट पे मुस्लिम लीग को विजय मिली। तो यहाँ पे ध्रुवीकरण हो चुका था, यानी हिंदू और मुस्लिम वोट जो थे बट बट चुके थे, ठीक है, मुस्लिम वोट मुसल, मुस्लिम लीग को मिल चुके थे। 1946 में कैबिनेट मिशन भेजा गया कि चलो अब समझौता हो जाएगा। कैबिनेट मिशन ने भी अपने लेवल पे कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में समझौता कराने का प्रयास किया, लेकिन यहाँ पे भी कोई समझौता नहीं हुआ। फिर से बात टूट गई। जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग कर दी, उन्होंने बोला कि भाई हमें स्वायत्तता अब कुछ नहीं चाहिए, अब हमें चाहिए अलग देश पाकिस्तान, और इन्होंने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस का की घोषणा कर दी। 16 अगस्त 1946 डायरेक्ट एक्शन डे के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे क्या हुआ, मुस्लिमों ने हिंदुओं को मारना काटना शुरू कर दिया, कोलकाता में खूनी संघर्ष शुरू हो गया, ठीक है।
ये जो खूनी संघर्ष हुआ ये ग्रामीण बंगाल में, बिहार में, संयुक्त प्रांत में फैल गया। अब ऐसे में क्या हुआ, जहाँ पे मुस्लिमों ने हिंदुओं को मारा तो फिर हिंदुओं ने फिर मुस्लिमों को मारना शुरू करा। तो ये जो था आपस में ही लड़ाई शुरू हो गई। देश अभी आज़ाद नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे शुरू हो गया है आपस में दंगा। जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग कर दी थी और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस की बात कर दी थी, तो यहाँ पे खूब खून खराबा हुआ था। फिर क्या हुआ, वहाँ की सरकार ने, ब्रिटिश सरकार ने वोवेल वेवेल जो था उनको हटा दिया, उसकी जगह नया वायसराय बनाया लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन जो थे इन्होंने कहा कि हम भारत को आज़ाद कर देंगे, यानी वो क्षण आ चुका था जब जिसका इंतजार था हमेशा से आज़ादी का। इन्होंने कहा हम भारत को आज़ाद कर देंगे, लेकिन भारत के दो टुकड़े करेंगे, एक ठीक है यानी पाकिस्तान बना देंगे अलग से जो मुस्लिमों का हो जाएगा और इनका ऐसे हिंदुस्तान हो जाएगा। इस तरीके की बातें हो गई, विभाजन होगा। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को राजधानी में उत्सव मनाए जा रहे थे, सब खुश थे क्योंकि देश आज़ाद था। लेकिन महात्मा गांधी बहुत दुखी थे। क्यों दुखी थे? क्योंकि वो कलकत्ता में थे, वो कह रहे थे भाई दंगे हो रहे हैं, मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था दंगा होगा, ये सब, मतलब वो इस चीज़ के खिलाफ थे। उपवास पे बैठ गए, कुछ जगह पे दंगे कम भी हुए उनके उपवास से। लेकिन स्वतंत्रता का संघर्ष जो था, वो कह रहे थे कि स्वतंत्रता का संघर्ष बेकार हो गया क्योंकि हिंदू मुस्लिम आपस में एक दूसरे को मार रहे हैं। और वो इस बात से भी दुखी थे कि बात है, महात्मा गांधी अपनी एक सभा में थे, एक युवक आया, बंदूक निकाली, गोली मार दी और इनकी हत्या कर दी। बाद में उसने सरेंडर कर दिया। नाथूराम गोडसे उसका नाम था और वो हिंदुत्ववादी विचारधारा से था। उसे ऐसा लग रहा था कि महात्मा गांधी जो है मुसलमानों का पक्ष ले रहे हैं, जबकि डायरेक्ट एक्शन डे के समय भी मुसलमानों ने हिंदुओं को बहुत काटा था जहाँ पे उनका इलाका है। तो इस चीज़ से वो बहुत नाराज़ था। और ये पूरा का पूरा इस तरीके से ये इंसिडेंट हुआ, देश आज़ाद हुआ, देश के टुकड़े हुए, हिंसा हुई, लड़ाई हुआ, झगड़ा हुआ, सब कुछ हो गया। अब यहाँ से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं। लेकिन देखिए ये जो लास्ट टॉपिक करा रहा हूँ ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठाकर देखोगे तो आपको इतने सारे क्वेश्चन इस वाले, मतलब ये क्वेश्चन कई बार रिपीट मिलेगा आपको, तो ये आपको ये ध्यान रखना है। अब देखिए लास्ट टॉपिक क्या है, महात्मा गांधी जो है उनके बारे में हमें जानने के लिए स्रोत कहाँ से, मतलब कहाँ कहाँ से उनके बारे में जानकारी मिलती है। तो देखिए निजी लेखन से जानकारी मिलती है, भाषण से जानकारी मिलती है, हरिजन अखबार जो है उससे जानकारी मिल जाती है, उसमें उनके जो पत्र है उसको शामिल किया गया है, भाषण जो है उनको शामिल किया गया है, उससे जानकारी मिल जाती है। नेहरू के जो ओल्ड लेटर का जो एक संकलन था, यानी बंच ऑफ ओल्ड लेटर, वहाँ से जानकारी मिल जाती है। अलग अलग समाचार पत्र। अब एक चीज़ आप भी देखिए, केवल भारत के न्यूज़पेपर थोड़ी छापते हैं अंग्रेज ये महात्मा गांधी के बारे में, बल्कि अमेरिका और यूरोप के न्यूज़पेपर भी तो महात्मा गांधी के बारे में छापते हैं, तो वहाँ से भी जानकारी मिलती है न्यूज़पेपर के जरिए। सरकारी रिकॉर्ड, क्योंकि महात्मा गांधी ने इतने सारे आंदोलन करे, इतनी बार जेल गए, तो जाहिर सी बात है सरकारी रिकॉर्ड, एफआईआर वगैरह सब कुछ रही होगी, मुकदमे वगैरह सब कुछ रहे होंगे, तो रिकॉर्ड से जानकारी मिल जाती है। ठीक है, और उनकी जो पुलिस रिपोर्ट थी उससे जानकारी मिलती है। आत्मकथा, आत्मकथा क्या होती है, एक ब्यौरा होता है जिसमें मतलब अपनी याद, जो भी याद होता है उसके आधार पे लिखा जाता है, तो उससे भी काफ़ी जानकारी मिल जाती है। तो ये सारे पॉइंट यहाँ पे बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अपना चैप्टर जो है खत्म हो गया है और ये चैप्टर केवल 3 पार्ट में खत्म हो गया है, क्योंकि पहला पार्ट जो था वो ज़्यादा बड़ा बन गया था, इसलिए ये 3 पार्ट में खत्म हो गया है। तो इसको फिनिश करते हैं। और देखिए class twelfth E S P new group नाम से अपना टेलीग्राम पे ग्रुप है, आप उसे ज्वाइन कर लें। ऐप आप ज़रूर डाउनलोड कर लें, क्योंकि यहीं पे आपको आने वाले टाइम पे ई बुक प्रोवाइड कराई जाएगी और ऐप में जो फ्री वाले टेस्ट हैं, एमसीक्यू टेस्ट, एमसीक्यू टेस्ट भी आपको यहीं पे दिए जाते हैं। तो ये ऐप आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।